Hello friends, इस व्डेडेट में हम सिंगल फ्रेस मोटर को reverse forward कैसे करतें उसका connection बताएंगे और दोनों साइड से running coil में ही motor चलेगी brothers down ये ने कि एक बार starting में, एक बार running में तो चलेगे video start करते है फटाफट दोस्तों ये RF switch आप देख सकते हैं को इत्क हम्हार्णीन कौरें के श्तार्ट का अगुमे का सब्सक्राइए Ah भषारई को सब्सक्राइए और मैंसाइए hipि श्तार्टिन इसमोस में चैन और तो आद पर देखने के सिरसे पाना से समय हो तो अब देख्श vibrant यह RF शूच है इसमें total no point है हम सबसे पहले यह capacitor को वायर देंगे यह capacitor को वायर हुआ इसके बाद दोस्तों यह starting coil को वायर है फिर बीच में यह running coil को वायर है इसके साथ हम supply वायर भी जोड देंगे running coil के साथ ये न्यूटल ये फेस कोई भी हो सकता है चलेगा यहाँ पर ये में सप्लाई का वायर है और ठीक इसी के बाज में हम दूतरा रणिंग वाला वायर जोड़ देंगे बीच वाले दोनों पॉइंट में रणिंग को वायर रहेगा और यहाँ पर भी एक लूप लगाएंगे यहाँ से फेस ये न्यूटल दोनों में से कोई ये गाएगा और इदर फेस आगा तो उदर न्यूटल आएगा जाहिर सी बात है और इस लूप कम साइड में जोड़ देंगे ये लूपिंग हो गया अब यहाँ पर ये न्यूटल वाला है और इसके साथ एक लूप लगाएंगे और ये लूप लवार को ये सेड में जोड़ देंगे बहुत सीम्पल है बहुत इजी है दोस्तो ध्यान रेस में गलती होता है अगर तो स्टैटिंग कोईल से मॉटर चलेगी तो जल जाती है इसलिए दोनों साथ से रनिंग में चलनी चाहिए अब देख सकते हैं ये यलो वाला जो वायर है ये ये कैपिस्टीटर का वायर है इसके ठीक बाजु में श्टार्टिंग कोईल का वायर है और बीच वाले में दोनों रनिंग का है ये रनिंग का हुआ और ये रनिंग का यहां से लूप करके बीच में गया हुआ है और ये लूप आपने सामने और यहां भी एक में सप्लाई का ये दोनों खाली रहेगा अभी ये क्रोस क्रोस में किया हुआ है आरे फिच में रेडिमेट है साथ है क्रोस किया हुआ दोस्तो अभी भी कोई डाउट है तो कोई बात नहीं अभी मैं इसको ड्रॉइं में समझाऊंगा अच्छे से समझ में आ जाएगा इतना वोड नहीं है बहुत इजी है आई अभी इसको चालू करके देखते हैं पहले दोस्तो दोनों डारेक्शन में एंप्यर सेम होना चाहिए एक आदे एंप्यर आगे पीछे चलेगा पर ज्यादा का डिफरेंस नहीं होना चाहिए यह हमने टूपिन लगा दिये सिंगल फेस का अभी इसको चालू करेंगे पहरे इधर से बन कर लेते हैं फिर बटन का चालू क करेंगे अभू देख सकते हैं ये हमने चालू किया मोठर ये एक मोठर स्टा अक्र म स्टाड करा है हमारा है अब दूसरी डाराइक्शन में चेक करेंगे अogens करें यूद्हार चल रही है करें चिए नियूजें अ क्यों चेक करते हैं दो ज्यांदा कोई बात ना चलता है तोड़ा बहुत तो अब देख सकते इसके डारेइक्शन रिवर्स पर टूर्ष दो जौना मोटर चल रहा है दोस्तों सिंगर पेस मॉटर को रिवर्स फरवर्ड करने के बहुत कम जरूरत पड़ती है लेकिन कभी कभी पड़ जाती है तो इसको आपको पता होना चाहिए किसका कनेक्शन कैसे होता है तो चलिए अब इसको ड्राइंग में समझेंगे अच्छे से तो दोस्तों चलिए ड्राइंगराम बना के समझते हैं कनेक्शन कैसे करना है ड्राइगराम से देखते हैं यह होगी हमारा आरेप सीच आरेप सीच में टॉटल नौ पॉइंट होते हैं हम पॉइंट बना लेते हैं यह एक दो तीन चार पांच छे सार आठ नौ तो दोस्तों यह नौ पॉइंट होगे आरेप सूच में और यह क्रोस पहले सी किया हुआ आता है आरेप सूच यह ऐसे क्रोस रहता है और यह ऐसे क्रोस रहता है यह ऐसे सोट किया हुआता है अब हमें कनेक्शन कैसे करना है दोस्तों तो सबसे पहले हम यहां पर बना लेते है यह हमारों की capacitor का पहला वाला यह capacitor का दूसरा वाला वायर अब यह भी यह running का पहला वायर और यह running का दूसरा वायर और यह regarding का पहला वायर कै zost永ा अर्य को सब से पहले इस को कैसे करना है जीडिकलिजिए यह का पहला वाला और स् outfits कट कर देंगे ठीक है स्टीकर चार एक दो तीन और चार तो सबसे यह जो कैपसीटर का वाःर है हम यहां से जोड़ां गठैंगे यह वाले पॉइंट से यह हो गया के लिख और और एक गी जोड़ां कि जोड़ां कर देंगे यह स्टार्टिंग का वायर होगे दूसरा वाला अब यह जो दोनों रनिंग का वायर है दोस्तों यह दोनों रनिंग का वायर हम यह बीच वाले पॉइंट में यहां पर जोड़ेंगे यहां पर और यह दूसरा वाला यहां पर कुछ इस तरीके से तो दोस्तों आप देख सकते हैं दोनों running वाला बीच में है एक running का यहाँ पर दूसरा वाला रणिंग का यहाँ पर है और यह starting का यहाँ पर है निचे वाला और यहです यह दिया हुआ है और यह bastion को यह है और एक sharp start का हमने यहाँ पर जोड़ कर देंगे और यहहां से यहां पर हम एक वायर देंगे यह फेस हो जागा यह नीटल वह जागा कोई भी तो इस तरीके से हमको करना है दोस्तों यह जो लूपिंग किया हूlt यह भी आरेख सुछ में किया हूँ आता है हमने वीडियो में इंसको लूपें ऑफ है बाद में तो अगर वेलू नहीं है तो आप इसको लूप कर सकते हैं दोस्तों हम यहां का वायर है वो भी यहीं पर रहेगा और यह जो स्टार्टिंग का वायर है वो यहां पर आएगा यहां पर है इसके साथ और यह जो रॉनिंग का वायर है वो इसी के साथ रहेगा और यह दूसरा वाला इसके साथ रहेगा और यहां यह लूप करके इसमें रहेगा और यहां ज हुआ है तो यह कनेक्शन भी सही है और पहले वाले भी सही है दोनों कनेक्शन सही है आपको जो मज़ा है वो ऐसा कर सकते हो दोने में मोटर रिवस फ़रोड होगी दोस्तु आज लिए बस इतना ही मिलते नेक्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ